Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा about keywords and search terms. अब आपको पता ही है कि कीवर्ड्स क्या होते हैं और सर्च टर्म्स क्या होती हैं। सर्च टर्म्स आपको नहीं पता होगा, कीवर्ड्स आपको पता है, है ना। कीवर्ड्स आप सेलेक्ट करते हो जब भी आप कोई भी सर्च एड या यूट्यूब एड या डिस्प्ले एड बना रहे हो। सर्च एड जब आप बनाते हो तब आप बेसिकली google को क्या बोलते हो कि google ये रहा मेरा कीवर्ड, अब जैसे ही कोई ये कीवर्ड सर्च करे उसको मेरी एड दिख जानी चाहिए, राइट। तो अब आपको याद है वहां पे हमने बड़े सारे कीवर्ड मैच टाइप पढ़ा था। एक हमने पढ़ा था एग्जैक्ट मैच, आई होप आपको याद है। एग्जैक्ट मैच हम ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर लिखते थे। अब सपोज करो मैंने एग्जैक्ट मैच के अंदर लिखा Digital Marketing, तो बेसिकली मैं google से क्या कह रहा हूं कि google अगर कोई Digital Marketing सर्च करे तभी मेरी एड आए, और कोई कुछ सर्च करे तो मेरी एड ना आए। बट मैंने आपको बताया था कि फिर google ने एक चीज इंट्रोड्यूस की, that is close variant, right, close variant. अब क्लोज वेरिएंट से क्या हो गया कि एग्जैक्ट मैच एग्जैक्ट मैच नहीं रहा। अगर आपका कीवर्ड Digital Marketing भी है तभी भी बड़े सारे कीवर्ड्स जो कि उसके क्लोज वेरिएंट है, जो कि उससे रिलेटेड है, जो कि उससे सिमिलर है, जिनका कि मतलब सेम है, उस पे भी आपकी एड दिख जाएगी, राइट। तो अब इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, मैं आपको एक एग्जांपल से दिखा रहा हूं। ये एक मेरा टेस्ट अकाउंट है जो मैं पहले आ, मैंने रन किए थे कुछ टेस्ट करने के लिए। तो यहां पे आप देखो एक ये एड है Digital Marketing कंपनी। मैं उस एड पे गया, मैं यहां जाता हूं कीवर्ड्स के ऊपर, आप देख सकते हो मेरा कीवर्ड क्या है। मेरा कीवर्ड है Digital Marketing company exact match. ध्यान से देखना, ये टेस्ट अकाउंट था मेरा, इस पे असली पैसे खर्च हुए हैं। ये जस्ट एक नॉर्मल टेस्ट नहीं है, ये पैसे से टेस्ट की थी मैंने कुछ चीजें। मैंने यहाँ पे सर्च कीवर्ड क्या रखा है, Digital Marketing company exact match. Exact match क्यों है? क्योंकि यहाँ पे मैंने स्क्वायर ब्रैकेट्स लगा रखे हैं। अब है सर्च टर्म। सर्च टर्म का मतलब है लोगों ने क्या क्या सर्च किया तो उन्हें मेरी ये एड दिखी। ध्यान से सुनना, कीवर्ड इज, मैं google को कह रहा हूं कि google मेरा कीवर्ड है Digital Marketing company exact match, मतलब अगर कोई Digital Marketing company keyword search करे तभी उसे मेरी एड दिखनी चाहिए। बट जैसे मैंने आपको बताया था कि क्लोज वेरिएंट की वजह से लोग अगर कुछ और भी सर्च करते हैं तभी भी मेरी एड वहां दिख जाएगी।
तो लोग एग्जैक्टली क्या सर्च कर रहे हैं जिससे मेरी एड दिख रही है, वो चीज होती है सर्च टर्म। अब अगर मैं सर्च टर्म पे जाऊं तो आप देखो Digital Marketing कंपनी पे लोगों को मेरी एड दिख रही है, बट Digital Marketing कंपनीज पे भी दिख रही है। क्यों दिख रही है? क्योंकि ये क्लोज वेरिएंट है। अगेन Digital Marketing कंपनी, ये स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे देखोगे ना, कम कैमेपनी है, तो ये क्यों दिख रही है? क्योंकि क्लोज वेरिएंट है। Digital Marketing कम एक साथ लिखा हुआ है, कंपनी क्लोज वेरिएंट। अब देखो Digital Marketing firms, Digital Marketing firms, इस पे ऐड क्यों दिख रही है? कि अगेन ये क्लोज वेरिएंट है। ऐसे ही देखो दिख रही है Digital Marketing बिजनेस, अब ये क्यों दिख रही है? क्योंकि ये क्लोज वेरिएंट है। बट मेरा कीवर्ड क्या था? Digital Marketing कंपनी। तो इस केस में अब आपको करना क्या है, सपोज करो अब ये रहा, हम्म, ये रहा Digital Marketing बिजनेस था ना, Digital Marketing बिजनेस। मैं चाहता हूं कि भैया इस पे मेरी एड दोबारा ना दिख जाए कभी, राइट। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको बना दूंगा नेगेटिव कीवर्ड। कैसे बनाऊंगा? तो मैं सिंपल इसे करूंगा सेलेक्ट और ऐड एज नेगेटिव कीवर्ड, किया मैंने ऐड एज नेगेटिव कीवर्ड। अब ये पूछ रहा है कि ये कहां पे लगाना है, एड ग्रुप पे लगाना है, कैंपेन पे लगाना है, या नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट बनानी है इसको लेके। तो मैं इसको इस कैंपेन पे लगा देता हूं और डिजिटल, अ, नेगेटिव कीवर्ड क्या बन गया, ये रहा Digital Marketing बिजनेस, और इसको मैं कर लेता हूं यहां पे सेव, खत्म। देखो यहाँ पे एक्सक्लूड हो गया। सेम नीचे आओ, देखो ये Digital Marketing के एजेंसीज, मैं चाहता हूं भैया इसमें भी मेरी ऐड नहीं दिखनी चाहिए दोबारा कभी भी, तो क्या करूंगा, simple select add as negative keyword, campaign ले लिया, इसको कर दिया सेव, देखो यहाँ पे एक्सक्लूड हो गया, सिंपल। तो ऐसे आप यहाँ पे जो जो बकवास कीवर्ड हैं, जो कि फालतू कीवर्ड हैं, जो कि जिसपे आप अपना रिजल्ट नहीं दिखाना चाहते, उसे उठा के आप नेगेटिव बना सकते हो, राइट। तो आप समझ गए कि आपका कीवर्ड और सर्च टर्म में फर्क क्या है। कीवर्ड इज आप किस पे ऐड दिखाना चाहते हो, सर्च टर्म इज लोग क्या सर्च कर रहे हैं तो उन्हें आपकी ऐड दिख रही है। अब यहां पे मैं नेगेटिव कीवर्ड, अपना जो कीवर्ड है वो मेरा एग्जैक्ट मैच है, इसके बावजूद भी कीवर्ड और सर्च टर्म में फर्क क्यों है? Because of this close variant thing. तो जो भी फालतू के कीवर्ड हैं जिन पे मैं ऐड नहीं दिखाना चाहता, उसके साथ क्या करूंगा मैं, उन सबको उठा के मैं बना दूंगा नेगेटिव कीवर्ड। ठीक है जी। तो ये एक और चीज थी जो मुझे आपको दिखानी थी। आई होप, अ, कि आपको ये क्लियर है। अब, अ, नेक्स्ट लेसन में मिलूंगा आपके साथ में किसी नई चीज के साथ। ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson.